Welcome to my YouTube channel, here I will discuss about mir text command अगर किसी text को आपको mirror करना है तो उसके लिए इस command का use करना है तो simply आपको क्या करना होगा, पूरी command का जो नाम है उसको लिखना होगा कीबेट से आपको simply लिखेंगे M I R T E X T then enter press करेंगे, फिर इसके बाद 0 से 1 के बीच में value put करना है तो इस command का activate करने के लिए 1 लिखूंगा, then enter की press कर दूँगा फिर इसके बाद हम mirror command activate करेंगे, तो modify menu में जाएंगे और यहाँ पर यह mirror लिखा है, वहाँ activate कर लेंगे फिर इसके बाद text को मैं click कर दूँगा, जिसे मुझे mirror करना है then enter की press कर दूँगा, फिर यह बोल रहा है specify first point आप mirror तो इसके लिए मैं कहीं भी जहां से mirror करना है, तो मुझे यहां से करना है तो इसे कर दिया हूं click, फिर इसके बाद specified second point तो second point आप कहीं भी ले सकते थे, मैंने यहां पर ले लिया फिर यह बोल रहा है कि जो source object यह वाला था, इसे erase करना है या नहीं करना है मुझे suppose यहां पर नहीं करना है, तो simply no दावा दूँगा फिर इसके बाद आप देख सकते हैं कि जो मेरा original text था, वो mirror हो गया है और वो भी उल्टे अक्षरों के साथ mirror हुआ है अगर आपने मेरा mirror वाला वीडियो नहीं देखा है, तो मैं I button में उसका वीडियो दे दिया हूँ तो आप mirror command का वीडियो जरूर देखें मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद Please subscribe my channel, thank you